तो देखे मैंने जो स्टॉक चुना है वह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और मैंने फॉस्स डिसम्बर को जो हमारा अपरी एलेक्शन के बाद का शू हुआ था संडे को उस वक्त रिकमेंड किया था मैंने कहा था कि यह स्टॉक चला ही नहीं है और यह स्टॉक में जो अपसाइ वर्ड केन नॉट एक्स्प्रेजर देखे एक साल का बहुत बड़ा जाइज़न डिक का अव में से निकल रहा है अब गाहोता है इन जनरल केश़ इस तरह के वर्डे स्टॉक जो मारकेट के फवाइस होते उनमें पुल बैक आता है जनरली तो मैंिसा कहूंगा कि चला एक त 10-12 रुपे निमिचे मिले 630 तक मिले तो भी लीजे मुझे लगता है यहां से अब यह स्टॉक जा रहा है 700 के आसपास क्योंकि मैंने 570 के आसपास रिकमेंड किया था और पहला टार्गेट जो 650 का था हम उसको अप्रोच कर रहे हैं अब यहां पर stop loss रखना होगा 625 का और इस अब भी जो है वेल्यूएशन कमफर्ट है तो यहां पर एक शॉट कवरिंग का भी यहां पर एक शॉट कवरिंग का भी कैंडिट हो सकता है तो डेफिनिटली इसमें खरीदारी कर सकते है फ्यूचर में spread बनाना है आशुजी क्योंकि सात में है तो मैं बोलूंगा वो भी ए जाता है तो अगर आप देखेंगे 10-12 रुपे में आपका फ्यूचर लॉंग हो जाता है और अगर 700 की एक्सपायरी आती तो इसका वाव यहनो 40-50 रुपे तक होना चाहिए तो मुल्टिपल वेज है फ्यूचर बाई कर सकते हैं वन इस्टू और वन कॉल स्पर कर सकते हैं तो खरिदारी करी सकते हैं यह सीरीज में 700 की व्यूच के साथ SBI खरीदने के सला है SBI यहाँ पर आपके लिए खरिदारी के सला आती भी दिख रही है इस पर भी बड़ा आक्शन बन रहा है और लाइफ हाई पर है समें SBI फ्रेश हाई और इग्जाट्ली हाई लेवल पर अ साथ सो तक के टार्गेट्स भी आ रहे है तो बड़िया मोमेंटम पूरे बास आरे में आपको दिख रहा है